दोस्तों वहवद स्वागत है आको नमस्तने न्यूस मैं हूँ आको दोस्तों नमीन शर्मा हम बात करें मोसमी भाग के लेटेश्ट अफडेट की दूस्तों मोसमी भाग लेटेश्ट जारी क्या है अफडेट जारी हुआ है 24 और 25 अपरेल के लिए तो आई जानते हैं तो सो मोसमी भाग लेट जारी कर दिया है और रायस्थान में फिर फलटने वाला है मोसम 50 किलोमेटर के रप्तार से दूल वरियांदी और बारिश की आशंगा मोसमी भाग लेट जारी कर दिया है 24 और 25 अपरेल को पूरी और पश्चिमी रायस्थान में तेजवाग के साथ धूल वरियांदी ने के दर्स्ट स्ट्रोम चलने की चेतावनी दी गई है 23 अपरेल को विकानेर बारमेर जेसल मेर जोधपूर में लूग चलने की चेतावनी दी है वहीं 24 और 25 को पश्चिमी और रायस्थान के जेसल मेर बारमेर जोधपूर नागोर विकानेर हनुमानगर सी गंगानगर चूरू और पूरी रायस्थान के अजमेर जुन-जुन सीक में 50 किलोमेटर की रफ्तार से दूल भरियांदी और बारिश की चेतावनी जारी कर दे गई है दोस्तों मोसमी उभाग ने चेतावनी खास कर राइस स्थांगले जारी की आसपास के श्यत्रवित से प्रभावित होंगे गोरतर वहें कि 7 और 16 अप्रेल को आंधी बारिश से संबावना है जिसके चलते जम्मु कश्मी निमाचल प्रदेश पूर्वी मद्देश और उसके लावा उत्तर पश्यमी और पूर्वी राइस्थान इकुछ इलाकों में तेज रफ्तार से धूल भरियांदी चलने का अनुवान है वहीं अगले दो दीन पश्यमी राइस्थ पश्यमी राइस्थान में एक तली डिगरी के पार पहुँच गया है वहीं मोसमी विग्यानिक विभागन दो से तीन दिन जो है जुलसाने वाली गर्मी का असर रहेगा और इसके बाद उत्तर पश्यमी राइस्थान को चिलाकों में तेज रफ्तार के संद आन्दी और बा किया गया है मुई राजधानी में बीते दो दिन में फिर से पारे से रफ्तार पकड़ ली है शहर में आज सुबच्छे बजए सताई डिगरी सेल्सिस अरिक्तम तापमा रिकाड हुआ आज सुबच्छ शहर में छित राय बादलों की आवाज आई जरूर रही लेकिन पर आपको लिए उबस्ति होंगा ने जानकारी के साथ तब तक लिए उस्तों खुश रहिए स्वास्त रहिए नमस्ते इंडिया